कानपुर के बारे में भी आप सभी जानते हैं कि कानपुर उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। कानपुर में गंगा नदी है और कानपुर उद्योगों के लिए फेमस है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। सभी दोस्तों को नमस्कार। आज हम बात करेंगे यूपी पीसीएस के प्रीलिम्स के जो क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो पूछे गए हैं उसी पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सीरीज इसके पहले भी मैंने आप सबसे डिस्कशन किया था, उसके आगे जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आज आपके सामने लेकर आया हूं और उसी क्वेश्चन को जो है हम लोग सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन अगर हम बात करें, पहला क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि बुंदेलखंड आर्थिक क्षेत्र में जनपदों की संख्या कितने हैं। कितने यहां पर पूछा जा रहा है जनपदों की संख्या यानी कि कितने जिले हैं। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि यूपी में जो है, उत्तर प्रदेश में जिलों की संख्या अगर हम बात करें जिलों की संख्या, तो जिलों की संख्या कितनी है? जिलों की संख्या आपकी है 75। कितनी है? 75। अगर हम मंडल के बारे में बात करें उत्तर प्रदेश में, तो मंडल कितने हैं? मंडल 18 मंडल है। ठीक है, विधानसभा सीटों के बारे में बात करें उत्तर प्रदेश में, तो विधानसभा की 403 सीटें हैं, जबकि विधान परिषद जो कि उच्च सदन कहते हैं उसमें आपकी 100 सीटें हैं। इसके साथ साथ अगर हम लोकसभा सीटों के बारे में बात करें, लोकसभा की आपकी 80 सीटें हैं और राज्यसभा की बात करें, राज्यसभा में आपकी 31 सीटें हैं। यहां पर बुंदेलखंड रीजन का पूछ रहा है, क्योंकि बुंदेलखंड एरिया जो है कुछ यूपी में भी पड़ता है, कुछ मध्य प्रदेश में भी पड़ता है। तो बुंदेलखंड का पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश में आप बताइए कि बुंदेलखंड जो आर्थिक क्षेत्र में जनपदों की संख्या कितनी है। यहां पर ऑप्शन है 5 है, 6 है, 7 है और 8 है। तो बुंदेलखंड में अगर आप एरिया में देखें, जो उत्तर प्रदेश का पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो टोटल 7 जिले आते हैं, जिसमें कौन कौन से जिले हैं? देखिए चित्रकूट, चित्रकूट क्या है, एक चित्रकूट जिला भी है तो मंडल भी होगा, जो मंडल होता है वो जिला भी होता है। जैसे मैंने कहा ना कि 18 मंडल है, 18वां जो लास्ट मंडल है वो आपका अलीगढ़ है। जो 18वां सबसे लेटेस्ट जो बना हुआ है मंडल वो अलीगढ़ बना है। जैसे अगर नगर निगम की बात करें, अगर नगर निगम कोई पूछे तो नगर निगम आपका 17 है, यूपी में 17 नगर निगम है, ठीक है। और 17वां जो नगर निगम है वो आपका शाहजहांपुर है, शाहजहांपुर है। तो ये सब नॉलेज भी आप सभी को जानना चाहिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो था। तो अगर हम बात करें कि कितने, चूंकि बुंदेलखंड में यूपी के जिले आ रहे हैं, तो बुंदेलखंड में जैसे चित्रकूट, चित्रकूट है आपका, भगवान राम से रिलेटेड है चित्रकूट, आप सभी जानते हो। इसके साथ साथ जो है बांदा, बांदा है आपका, महोबा है, हमीरपुर है, जालौन है, झांसी है और ललितपुर। ये सभी के सभी जो है एरिया की बात की जाए, ये सभी के सभी जो एरिया जो है भूभाग जो है वो बुंदेलखंड क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। याद करें चित्रकूट हुआ, बांदा हुआ, महोबा हुआ, हमीरपुर हुआ, जालौन हुआ, झांसी हुआ और ललितपुर हुआ। अगर हम बात करें ललितपुर के बारे में, तो ललितपुर तीन तरफ से जो है मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। जो ललितपुर का एरिया है वो, इसको मैं हटा देता हूं, ललितपुर का जो एरिया है वो तीन तरफ से जो है मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। ये भी चीजें आप सभी को जानना चाहिए। ये जो ललितपुर है, चूंकि ललितपुर जो है तांबा का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है उत्तर प्रदेश में, तांबा का उत्पादन, और ललितपुर जो है तीन तरफ से है मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। ये तीन तरफ से एमपी से घिरा है, मध्य प्रदेश से, एमपी से घिरा हुआ है। और आप सभी जानते हो कि यूपी के जो है ग्यारह जिले, यूपी के ग्यारह जिले सबसे ज्यादा जो बॉर्डर शेयर करते हैं यूपी के ग्यारह जिले, वो मध्य प्रदेश के साथ ही बॉर्डर शेयर भी करते हैं। ये भी आपको इंफॉर्मेशन इसके पहले वाले वीडियो में मैंने दिया था, ठीक है। अगर थोड़ा सा मैप के बारे में इस पे हम बात कर दें, क्योंकि पहला क्वेश्चन है उससे रिलेटेड अगर चीजें, तो देखिए ये आपका क्या है, पूर्व साइड है, ये भी इनकी ईस्ट है, ये आपका वेस्ट है यानी कि पश्चिम है आपका, ये नॉर्थ है आपका और ये आपका साउथ है। ईस्ट में देखेंगे तो आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, बलिया है। वेस्ट में देखेंगे डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो वेस्ट में आपका शामली है। और आप नॉर्थ में देखें तो नॉर्थ में आपका सहारनपुर है, और इसके साथ साउथ में देखें तो साउथ में आपका क्या है, सोनभद्र है, सोनभद्र। अगर हम बात करें यूपी कितने राज्यों से लगा हुआ है, तो यूपी जो है आठ राज्य और एक यूटी से लगा हुआ है, यानी कि बॉर्डर शेयर करता है। अगर आठ राज्य के बारे में बात करें, याद करने का तरीका मैं बता रहा हूं। देखिए यहां पर क्या है, सहारनपुर। सहारनपुर तीन राज्यों से सीमा साझा करता है, एक आपका उत्तराखंड के साथ करता है, एक हिमाचल प्रदेश के साथ करता है और एक हरियाणा के साथ करता है। इसके साथ साथ बात करें सोनभद्र, देखिए जो दक्षिण में है, ये चार राज्यों से सीमा साझा करता है। सोनभद्र आपका एमपी के साथ करता है, सोनभद्र आपका छत्तीसगढ़ के साथ करता है, सोनभद्र आपका बिहार के साथ करता है और इसके साथ साथ झारखंड के साथ भी आपका बॉर्डर शेयर करता है। तो चार तीन ये हो गए, चार ये हो गए, यानी कि उत्तर में तीन और दक्षिण में देखिए आपका क्या हो गया चार, तीन चार सात तो ये हो गए। और आप आ जाइए आगरा के आसपास, आगरा और मथुरा। आगरा और मथुरा जो है आप सभी जानते हैं कि आगरा और मथुरा वो जिले हैं, ठीक है, जो राजस्थान बगल में ही है, राजस्थान भरतपुर है और राजस्थान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। तो चार तीन ये हो गए, चार ये हो गए, सात हो गए, एक ये हो गए, आठ हो गए। और आपका दिल्ली, दिल्ली क्या है, यूटी है, यानी कि यूनियन टेरिटरी है, इसके साथ भी बॉर्डर शेयर करते हैं। तो टोटल आठ राज्य हो जाएगा और एक केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा। इसीलिए मैंने कहा कि मुस्कुराइए, आप उत्तर प्रदेश में हैं, यूपी नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। बलिया जो है बागी बलिया है, पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी का गृह जनपद है बलिया, ठीक है। चंद्रप्रभा पक्षी विहार जो है बलिया में है, जिसे हम, चलिए अगला हम बात करते हैं। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र जो है आद्य कल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? पहला है शिवालिक, दूसरा है विंध्याचल, तीसरा है रुहेलखंड और चौथा है आपका बुंदेलखंड, ठीक है। आप सभी जानते हो कि बुंदेलखंड जो है, चूंकि उत्तर प्रदेश को बांटने की भी बात चल रही है कि पूर्वांचल, पश्चिमांचल, मध्यांचल और दक्षिणांचल चार पार्टों में बांटा जाए, इतना बड़ा उत्तर प्रदेश है, ठीक है।
अगर हम बात करें तो शिवालिक तो है नहीं, विंध्याचल है नहीं, ब्रुहेलखंड नहीं है, लेकिन इसके बारे में जो आद्य की कल्प की बात की जा रही है तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और देखिए यूपी पीसीएस की परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि बुंदेलखंड क्या है, मध्य भारत का एक प्राचीन क्षेत्र है और इसका विस्तार जो है उत्तर प्रदेश के साथ साथ जो है वो मध्य प्रदेश भी है, और इसीलिए इसका प्राचीन नाम क्या था, जेजाक भुक्ति के नाम से इसे प्राचीन नाम क्या था, जेजाक भुक्ति। ये आप सभी को याद रखना चाहिए, क्योंकि बुंदेलखंड जैसे मैंने शुरू में ही कहा कुछ एरिया उत्तर प्रदेश में है और कुछ एरिया मध्य प्रदेश में है। यूपी के सात जिले जो है बुंदेलखंड के रीजन के अंतर्गत आते हैं। तो इसका प्राचीन नाम क्या है, तो प्राचीन नाम जो है जेजाक भुक्ति है, यह भी आप सभी को याद रखना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यहां पर नहीं पूछा है, असत्य पूछा है। पहला पहला है कि लखीमपुर खीरी, आप सभी जानते हो, और अधिकतम भौगोलिक क्षेत्रफल। दूसरा है सोनभद्र, अधिकतम वन आच्छादित क्षेत्र। तीसरा है सीतापुर, सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला। और डी जो है संत रविदास नगर, न्यूनतम वन आच्छादित वाला क्षेत्रफल। My dear एक बात बताओ, मैंने आपसे बताया कि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो है, क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम बात करें तो क्षेत्रफल सबसे बड़ा किसका है, क्षेत्रफल सबसे बड़ा है लखीमपुर खीरी का, लखीमपुर खीरी, लखीमपुर खीरी। और सबसे छोटा किसका है, तो सबसे छोटा हापुड़ का है। सबसे छोटा किसका है, सबसे छोटा है हापुड़ का, ठीक है, याद रखिएगा। और लखीमपुर खीरी जो है वो नेपाल के साथ बॉर्डर भी शेयर करता है। लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश के सात ऐसे जिले हैं जो नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। जैसे आपका लखीमपुर खीरी हुआ, ये नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करता है। इसके साथ साथ बहराइच भी बॉर्डर शेयर करता है, इसके साथ श्रावस्ती भी बॉर्डर शेयर करता है, श्रावस्ती, बलरामपुर भी बॉर्डर शेयर करता है। इसके साथ साथ जो है आपका संत जो आपका सिद्धार्थनगर जो है, सॉरी सिद्धार्थनगर भी बॉर्डर शेयर करता है, सिद्धार्थनगर, और इसके साथ साथ आपका बलरामपुर भी करता है, और महाराजगंज भी जो है बॉर्डर शेयर करता है, महाराजगंज भी बॉर्डर आपका शेयर करता है, और पीलीभीत भी जो है आपका बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। ये जितने भी मैं आपको बता रहा हूं ये सभी के सभी जो हैं आपके क्या हैं, सात ऐसे जिले हैं जो नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, नेपाल के साथ, ठीक है। सात जिले नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं नेपाल के साथ, जिसमें से मैंने बताया भी था आप सभी को, ये जो श्रावस्ती है, श्रावस्ती चूंकि गौतम बुद्ध से रिलेटेड है, और मैंने कहा भी था कि श्रावस्ती के बारे में ये जानिए कि गौतम बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश दिया था, सबसे ज्यादा उपदेश, पहला उपदेश तो उन्होंने सारनाथ में दिया था, लेकिन सबसे ज्यादा उपदेश दिया था उन्होंने श्रावस्ती में दिया था, ठीक है। और क्या, अगर हम महाराजगंज के बारे में बात करें, महाराजगंज चूंकि गोरखपुर मंडल के अंतर्गत एक जिला है और महाराजगंज में जो है गिद्ध प्रजनन केंद्र भी खुला है, याद रखिएगा गिद्ध प्रजनन केंद्र। जैसे मयूर प्रजनन केंद्र आपका मथुरा में है, तो गिद्ध प्रजनन केंद्र जो है आपका महाराजगंज में है, ये भी बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है।
सिद्धार्थनगर का काला नमक का चावल काफी फेमस है, काला नमक का चावल जो है काफी फेमस है सिद्धार्थनगर का, ठीक है। तो बहराइच लखीमपुर खीरी के बारे में बता ही चुका हूं, एरिया में सबसे बड़ा है, ठीक है। तो आई थिंक इसका क्वेश्चन आंसर मिल गया होगा। और लखीमपुर खीरी जो है अधिकतम भौगोलिक क्षेत्रफल, सोनभद्र जो है अधिकतम वन आच्छादित क्षेत्रफल है, सीतापुर जो है सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला, और संत रविदास नगर जो है न्यूनतम वन आच्छादित वाला क्षेत्रफल, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, तो इसका सही जवाब मिल गया होगा आपको, क्योंकि याद रखिएगा उत्तर प्रदेश वो प्रदेश है जहां पर अनुसूचित जातियों की संख्या सबसे ज्यादा पाई जाती है। अगर यूपी के बारे में बात करें, यूपी में एससी कैटेगरी की सबसे ज्यादा संख्या है, एससी सबसे ज्यादा है। अगर पूछे एसटी, तो एसटी में जो है सबसे ज्यादा अगर कोई एसटी अनुसूचित जनजाति है तो सबसे ज्यादा वो है आपका मध्य प्रदेश में। अगर अनुसूचित जाति पूछे तो अनुसूचित जाति में सबसे ज्यादा यूपी में है, अनुसूचित जनजाति पूछे तो आपका मध्य प्रदेश में हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व का ग्रास के नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन है गोरखपुर, दूसरा ऑप्शन है मुरादाबाद, तीसरा है बनारस, चौथा है कन्नौज। अब एक बात बताओ, गोरखपुर क्या है? गोरखपुर आप जानते हैं कि एक मंडल है और गोरखपुर मंडल में चार जिले आते हैं, जिसमें गोरखपुर मंडल है तो जिला भी होगा, महाराजगंज है, कुशीनगर है और देवरिया देवराहा बाबा की नगरी है। पूर्व का ग्रास के नाम से बात की जा रही है। दूसरा है मुरादाबाद। मुरादाबाद को हम पीतल नगरी के नाम से जानते हैं, पीतल का काम ज्यादा होता है तो इसे पीतल नगरी कहते हैं। बनारस, बनारस तो खैर मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है, गंगा मैया है बनारस में, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें कन्नौज का, कन्नौज चूंकि कन्नौज का परफ्यूम उद्योग है, परफ्यूम, परफ्यूम जो हम लगाते हैं परफ्यूम उद्योग के लिए फेमस है, कन्नौज का इत्र फेमस है और इसीलिए इसे पूर्व का ग्रास के नाम से हम लोग जानते हैं। यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा, यानी कि कन्नौज हो जाएगा, ठीक है। वर्तमान में कन्नौज शहर अपने इत्र व्यवसाय के लिए देखिए काफी फेमस है और तंबाकू के व्यवसाय के लिए फेमस है और कन्नौज भाषा माने कन्नौजी भाषा बोली जाती है। तो पूर्व का ग्रास किसे कहते हैं? कन्नौज का। और कन्नौज के बारे में एक और इंफॉर्मेशन जान लीजिए कि जो यूपी के जो पूर्व सीएम थे, पूर्व के सीएम जो थे उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो पूर्व सीएम अखिलेश यादव जी इस बार जो है सांसदी का जो चुनाव लड़ा है, उन्होंने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का चुनाव अखिलेश यादव ने कन्नौज से ही लड़ा है। अखिलेश यादव, अखिलेश यादव जो है पूर्व सीएम रह चुके हैं यूपी के, एक्स सीएम, और इन्होंने जो है एमपी का चुनाव कहां से लड़ा है तो कन्नौज संसदीय क्षेत्र से इन्होंने चुनाव जीत लड़ा है। अब ये चूंकि एमपी भी हो चुके हैं, इसके पहले वो करहल, करहल विधानसभा से क्या थे, विधायक थे। विधानसभा का चुनाव करहल विधानसभा से क्या थे, विधायक थे, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, इस फैक्ट को भी याद रखिएगा, चूंकि विधायक थे करहल विधानसभा से और कन्नौज से चूंकि इस बार एमपी हैं तो इन्होंने यहां पर ये सीट छोड़ दिया है। अब यहां पर बाई इलेक्शन होगा, उपचुनाव होगा और बहुत जल्दी आप सभी को देखने को उत्तर प्रदेश का उपचुनाव मिलेगा।
क्योंकि इस बार का जो विधानसभा का चुनाव हुआ था 2022 में, वो 18वीं विधानसभा थी। कौन सी विधानसभा थी याद रखिएगा, 18वीं विधानसभा थी, 18वीं विधानसभा थी। और 18वीं विधानसभा में आप सभी जानते हैं इस बार योगी आदित्यनाथ साहब भी जो है, जो यूपी के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, वो भी गोरखपुर शहरी क्षेत्र से चुनाव लड़े थे। गोरखपुर शहरी क्षेत्र से वो चुनाव लड़े थे। जबकि पिछली बार अगर हम 17वीं के बारे में बात करें, 17वीं विधानसभा में वो विधानसभा के सदस्य नहीं थे, वो विधान परिषद के सदस्य थे। विधान परिषद चूंकि उच्च सदन को हम विधान परिषद कहते हैं, ठीक है। और अखिलेश यादव भी जो है इस बार चूंकि करहल विधानसभा से लड़े थे, लेकिन 17वीं वाले में अखिलेश यादव भी जो है वो विधान परिषद के सदस्य थे, ना कि विधानसभा के। विधानसभा के नहीं थे, विधान परिषद के हैं। एक इंफॉर्मेशन है, आप सभी को जानना चाहिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में विधान परिषद भी है, उच्च सदन भी है, तो बिना चुनाव लड़े भी जो है आप विधान परिषद के सदस्य बन सकते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, चूंकि इस बार 18वीं विधानसभा चल रहा है और विधानसभा स्पीकर जो है सतीश महाना जी हैं, जो कि कानपुर से आते हैं। और सतीश महाना जी के बारे में आप सभी जानते हैं, कानपुर के बारे में भी आप सभी जानते हैं कि कानपुर उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, कानपुर में गंगा नदी है और कानपुर उद्योगों के लिए फेमस है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है। अभी मैंने बोला टोटल 7 जिले हैं, देख लीजिए कौन है। क्या इसमें कहीं मैंने चंदौली का नाम लिया? चंदौली का नाम मैंने नहीं लिया, जबकि औरैया, महोबा और एटा ये सब है, लेकिन चंदौली नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसमें पूछ रहा है बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है, पूछा है इसमें, सॉरी बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा पूछ रहा है यहां पर, कौन सा बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है। चलिए ये तो है नहीं, ठीक है, ये भी नहीं है, लेकिन महोबा है, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कौन सा है? महोबा है, चूंकि पूछ रहा है कौन सा बुंदेलखंड का हिस्सा है। पहला क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि कई कूट का प्रयोग करते हुए जो है मैच द कॉलम कीजिए, सूची 1 को सूची 2 से लगाइए। पहला है नंगा पर्वत, नंगा पर्वत पूछ रहा है और यहां पर दिया है राज्य पूछा हुआ है कंचनजंगा। मान लीजिए, अगर मान लीजिए आपको एक ही पता हो कि कौन सा, तो मान लीजिए कंचनजंगा पता हो कि कंचनजंगा कहां पर है, सिक्किम में है, यानी कि सी का हमारा क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। अब सी का 2 ये देखिए यहां पर इसमें दिया और इसमें दिया है, यानी कि कंफर्म हो गया कि ये वाला हमारा गलत है, ये कंफर्म हो गया हमारा, ये भी गलत है, बचा कौन हमारा, ये और ये। मान लीजिए हमको पता है नंगा पर्वत, नंगा पर्वत कहां पर है, जम्मू एंड कश्मीर में, यानी ए का हमारा फर्स्ट हो जाएगा। देखिए क्या दो ऑप्शन से सही आ रहे हैं क्या, ए का फर्स्ट देखिए यहां पर दिया हुआ है और कहीं नहीं दिया, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा, ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा, ठीक है। चूंकि हिम, देखिए हिमालय की चोटियां हैं, नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर में है, नंदा देवी क्या है उत्तराखंड में है, और कंचनजंगा सिक्किम में है, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर क्या है, एक केंद्र शासित प्रदेश है। उपराज्यपाल कौन है, मनोज सिन्हा जी हैं। अगला क्वेश्चन पे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर है कि किस शहर को एनसीआर यानी कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन जिसे कहते हैं में सम्मिलित नहीं किया गया। ये क्वेश्चन है national capital region, N for national, C for capital, R for region कहते हैं, रीजन, नेशनल कैपिटल रीजन कहते हैं, ठीक है। एनसीआर में किसको शामिल नहीं किया गया है? पहला है जिंद, दूसरा है करनाल, तीसरा है अलीगढ़, चौथा मुजफ्फरनगर। दोस्तों अभी अलीगढ़ के बारे में बात की जा रही है। अलीगढ़ चूंकि जानते हैं आप सभी कि अलीगढ़ जो है सबसे लास्ट जो अगर जिला कोई बना है वो अलीगढ़ है, पचहत्तरवां जिला। अलीगढ़ का ताला फेमस है। अलीगढ़ की बात अभी चल रही है, यूपी के आठ जिले जो है एनसीआर में शामिल हैं, ये भी आप सभी को जानना चाहिए। चूंकि अलीगढ़ इसमें नहीं है इसलिए ऑप्शन इसका हो जाएगा सी हो जाएगा। देखिए आठ जिले कौन कौन से, देखिए गौतम बुद्ध नगर जो है एनसीआर में शामिल है, चूंकि इसका हेडक्वार्टर कौन सा है, इसका हेडक्वार्टर है नोएडा। और नोएडा के बारे में आप इसका फुल फॉर्म में जानते हैं। देखिए गौतम बुद्ध नगर, आप सभी नाम सुनते होंगे गौतम बुद्ध नगर, जिसका हेडक्वार्टर क्या है, जिसका मुख्यालय कहां पर है, इसका हेडक्वार्टर आपका है नोएडा। नोएडा का फुल फॉर्म भी आप सभी को जानना चाहिए एज ए एस्पिरेंट्स, क्योंकि परीक्षा में आजकल फुल फॉर्म भी पूछ रहा है। एन फॉर न्यू हो जाएगा, ओ फॉर ओखला हो जाएगा, आई फॉर इंडस्ट्रियल हो जाएगा, और डी फॉर डेवलपमेंट हो जाएगा, और ए फॉर अथॉरिटी हो जाएगा, डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक है। यानी कि न्यू ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण जिसे कहते हैं, new Okhla industrial N O I, और D for development, A for authority, new Okhla औद्योगिक विकास प्राधिकरण कहते हैं। तो आपका गौतम बुद्ध नगर है, बुलंदशहर भी है आपका, मेरठ भी है आपका, बागपत है, हापुड़ है, मुजफ्फरनगर है, शामली है। और हरियाणा की अगर हम बात करें तो फरीदाबाद है, गुरुग्राम है, मेवात है, ये हरियाणा के हैं चूंकि, रोहतक भी है हरियाणा का, सोनीपत, रेवाड़ी, झज्जर, पानीपत, पलवल, महेंद्रगढ़, भिवानी, जिंद, करनाल तथा राजस्थान के भरतपुर और अलवर जो है, चूंकि भरतपुर में क्या है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है, याद रखिएगा केवलादेव और भरतपुर जो है हमारे यूपी के दो जिले आगरा और मथुरा के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है। आप सभी जानते भी होंगे केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है भरतपुर में। ये सारा इंफॉर्मेशन मैं दे दे रहा हूं इसलिए कि प्रीवियस ईयर में पूछता रहता है, इसलिए मैं दे देता हूं। तो टोटल ये कौन सा नहीं था, तो अलीगढ़ के भी प्रस्तावित है, बात चल रही है, अभी शामिल नहीं किया गया है। बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित में किसकी सीमा के अंतर्गत आता है? पहला ऑप्शन है उत्तर प्रदेश बिहार सीमा, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश सीमा। अरे जाहिर सी बात है बुंदेलखंड के बारे में तो मैंने बोला ही कि बुंदेलखंड में यूपी के जो है जो सात जो है जिले जो है बुंदेलखंड में आते हैं, और बुंदेलखंड में कुछ आते हैं, कुछ मध्य प्रदेश में आते हैं, इसलिए सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, यूपी और एमपी हो जाएगा, यानी ऑप्शन जो हमारा हो जाएगा बी। और हम सबसे ज्यादा बॉर्डर जो शेयर करते हैं वो मध्य प्रदेश के साथ करते हैं, और सबसे कम जो बॉर्डर शेयर करते हैं वो हिमाचल प्रदेश से करते हैं। सहारनपुर सबसे उत्तर में है और सहारनपुर जो है हिमाचल प्रदेश के साथ, हरियाणा के साथ और उत्तराखंड के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है। ठीक है, अगला बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? आप बताइए। पहला है बस्ती, बुलंदशहर, बांदा और बलिया। एक बात बताओ, जब मैंने शुरुआत जब किया तो मैंने कहा मैप को जानिए, ये पूर्व हो गया, ये पश्चिम हो गया, ये उत्तर हो गया हमारा, और ये दक्षिण हो गया। पूर्व में क्या बोला? पूर्व में बोला बलिया, बागी बलिया आप सभी जानते होंगे। बागी बलिया पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी का गृह जनपद है बलिया, ठीक है। और इसका सही जवाब हो जाएगा आपका बलिया, ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन इसका डी, और ये लोअर एग्जाम में आपसे पूछता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, चलिए, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला अन्य जिलों से घिरा हुआ है, यानी कि किसी भी अन्य राज्य या देश की सीमा के साथ साझा नहीं करता है? एक बात बताओ मुझे, क्या एक बात बताओ, सहारनपुर, ये बताइए, ये जो मैंने कहा ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, पूछ रहा है सीमा साझा नहीं करता है। एक बात बताओ, सहारनपुर के बारे में मैंने क्या बताया? सहारनपुर तो ऑलरेडी तीन के साथ, तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, हिमाचल प्रदेश के साथ करता है, उत्तराखंड के साथ करता है और हरियाणा के साथ। तो सहारनपुर तो चलो करता है, ये तो कंफर्म हो गया। बात आई देवरिया, देवरिया ये बताइए, देवरिया, देवरिया के बगल में एक जिला है जिसका नाम है आप बिहार, बिहार में सिवान जिला। तो ये बिहार, ये देवरिया यूपी में है और सिवान जो है बिहार में है। और सिवान वो जिला है जहां से एक जगह है स्टेशन जीरादेई, और देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जन्म जो है वो जीरादेई नामक स्थान पर सिवान जिले के अंतर्गत हुआ था। तो देवरिया भी करता है। अब बात आती है ललितपुर के बारे में। ललितपुर तो यार तीन तरफ से एमपी से घिरा हुआ है। ललितपुर का तो जो तांबा बड़ा फेमस है, तांबा उद्योग के लिए ललितपुर तांबा उत्पादन भी ज्यादा होता है, तांबा का उत्पादन। तो बचा कौन? हरदोई। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका सी हो जाएगा। एलिमिनेशन मेथड का प्रयोग करके भी देखिए इसका आंसर आप लोग दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर है। उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करती है, यानी कि एमपी का। ग्यारह जिले हैं उत्तर प्रदेश के जो एमपी के साथ सबसे ज्यादा बॉर्डर शेयर करते हैं। यूपी के ग्यारह जिले, यूपी के ग्यारह जिले एमपी के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। इसमें देखिए दिया है इटावा, मिर्जापुर, अलीगढ़, इलाहाबाद। बेटा एक बात बताओ, अलीगढ़ कहां से एमपी से करेगा? अलीगढ़ तो सबसे लास्ट जो है वो मंडल है। इटावा करता है, इलाहाबाद करता है, मिर्जापुर करता है, ये सब तो करते हैं, लेकिन अलीगढ़ नहीं करता है क्योंकि प्रयागराज करता है मिर्जापुर। मिर्जापुर में विंध्याचल देवी का मंदिर है मिर्जापुर में। मिर्जापुर एक मंडल है, उसी के अंतर्गत सोनभद्र एक जिला आता है। आगरा भी करता है, ठीक है, इटावा करता है, झांसी, ललितपुर, बांदा, चित्रकूट, सोनभद्र, जालौन सब करते हैं, लेकिन आपका अलीगढ़ जो है वो बॉर्डर शेयर एमपी के साथ नहीं करता है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा किस राज्यों को, सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इसमें शामिल नहीं है? यही पूछ रहा है कि आप बताइए कि यूपी से कौन टच नहीं करता है। मैंने कहा था कि आठ राज्य हैं और एक आपका यूटी है, एक आपका यूनियन टेरिटरी यानी कि दिल्ली है। आठ राज्य में मैंने सब बता चुका हूं। ये पूर्व में मैंने बताया, ये पश्चिम में शामली मैंने बताया, ये उत्तर में सहारनपुर मैंने बताया, दक्षिण में मैंने सोनभद्र बताया। ये तीन के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ये आपका सहारनपुर वाला, ये चार के साथ बॉर्डर शेयर करता है, तो चार तीन सात तो यही हो गया। और आगरा और मथुरा जो है एएम जो है ये राजस्थान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, आठ हो गए। अब बताइए कौन सा उत्तराखंड के साथ बिल्कुल करता है, मध्य प्रदेश के साथ बिल्कुल करता है, झारखंड के साथ बिल्कुल सोनभद्र वाला कर ही रहा है नीचे, लेकिन उड़ीसा के साथ कहीं से दूर दूर तक बॉर्डर शेयर उत्तर प्रदेश नहीं करता है। इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर आपका हो जाएगा बी। चूंकि नहीं पूछा है तो उड़ीसा के साथ हम बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं।
अगला क्वेश्चन, निम्न प्रकारों की मिट्टी किस प्रकार की बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रमुखता से पाई जाती है? तो आप सभी जानते हैं कि जो काली मिट्टी जो होती है कपास की मिट्टी होती है, और काली मिट्टी कपास की मिट्टी होती है, और ये बुंदेलखंड क्षेत्र में जो है सबसे बहुलता से पाई जाती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन आपका ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करें, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में निम्नलिखित में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो भाबर क्षेत्र में जो है कंकरीली और पथरीली जो है मृदा जो है वो पाई जाती है। जो भाबर क्षेत्र होता है उसमें कौन सी पाई जाती है? तो कंकरीली और पथरीली जो है मृदा यानी कि मिट्टी यानी कि सॉइल जो है वो पाई जाती है। अगला क्वेश्चन के बारे में अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी कहां पर पाई जाती है? तो लाल मिट्टी सीतापुर और बाराबंकी पूछ रहा है, एटा मैनपुरी पूछ रहा है, मिर्जापुर झांसी पूछ रहा है और आगरा और मथुरा पूछ रहा है। तो लाल मिट्टी की जब बात आए तो लाल मिट्टी पाई जाती है मिर्जापुर और झांसी में, यानी कि ऑप्शन इसका हो जाएगा सी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे बात करें, अगला क्वेश्चन, लवण प्रभावित मृदाएं मुख्यतः उत्तर प्रदेश के किन मंडलों में पाई जाती हैं? आगरा और अलीगढ़ दिया है, मेरठ और मुरादाबाद, बस्ती और गोरखपुर, झांसी और चित्रकूट। तो इसका सही जवाब है लवण प्रभावित मृदाएं जो है वो आपका आगरा और अलीगढ़ में ही पाया जाता है, प्रमुखता से जो है आगरा और अलीगढ़ में पाया जाता है। अगले क्वेश्चन पे बात करें, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित स्थानों में वर्षा ऋतु में सबसे ज्यादा वर्षा कहां पर होती है? तो my dear याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वर्षा होती है वो आपका गोरखपुर में होती है, और सबसे कम जो वर्षा होती है वो आपका मथुरा में होती है। ये भी आप सभी को जानना चाहिए। तो पूछा सबसे ज्यादा कहां होती है, तो सबसे ज्यादा गोरखपुर में होती है, और सबसे कम अगर पूछे, सबसे कम जो है वो कहां पर होती है? मथुरा में होती है। मथुरा के बारे में भगवान श्री कृष्ण की नगरी है मथुरा, ये भी आप सभी जानते हैं। मथुरा में जो है मयूर संरक्षण केंद्र भी है। क्या नाम है इसका? मयूर संरक्षण केंद्र भी मथुरा में है, मयूर संरक्षण केंद्र, ठीक है, मथुरा में आपका है। अगला क्वेश्चन पे बात करें, अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश से सशस्त्र जलवायु क्षेत्रों की कितनी संख्या है? कई बार ये क्वेश्चन देखिए यूपी पीसीएस में पूछा, अपर में पूछा, लोअर में पूछा, कई बार पूछा, समीक्षा में पूछा। तो उत्तर प्रदेश में जो जलवायु क्लाइमेट क्षेत्रों की बात की जा रही है तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी है। जैसे भाबर और तराई का क्षेत्र भी उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, पश्चिमी मैदान पाया जाता है, मध्य पश्चिमी मैदान, दक्षिणी पश्चिमी समशुष्क मैदान, मध्य मैदान, बुंदेलखंड का क्षेत्र, उत्तर पूर्वी मैदान, पूर्वी मैदान और विंध्याचल का क्षेत्र यानी कि विंध्य का क्षेत्र है। यानी कि टोटल याद रखिएगा टोटल नौ है। इसमें से भी क्वेश्चन आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं, चूंकि पूछ रहा है क्लाइमेट कितने क्षेत्रों की संख्या है तो आपकी नाइन है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, मृदा जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी है उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाई जाती है? पोटास के बारे में पूछ रहा है, पहला है जौनपुर, बहराइच, बलरामपुर, गोंडा।
जौनपुर जो है, अगर हम बात करें जौनपुर के बारे में, तो यहीं पर जो है मिट्टी में जो है पोटास की कमी होती है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए चूंकि आपका हो जाएगा जौनपुर, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बात करें कि उत्तर प्रदेश के कौन सा वन्यजीव अभयारण्य 1975 में स्थापित किया गया था, तो अगर हम बात करें 1975 में, तो ये कतरनिया घाट चुकी है, कतरनिया घाट बहराइच में है और 1975 में इसे स्टेब्लिश किया गया था। देख लीजिए, किशनपुर जो है कतरनिया घाट किया गया 1975 में किया गया, ये किशनपुर वन्यजीव अभयारण्य 1972 में किया गया, चंबल वन्यजीव अभयारण्य उन्नीस सौ उन्यासी में किया गया था, ठीक है, जबकि रायपुर नाम से कोई है ही नहीं यहां पर उत्तर प्रदेश में, तो ये भी आप सभी जान सकते हैं। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख वन्यजीव किस कहां पर स्थित है? चंद्रप्रभा चूंकि चंदौली पूछ रहा है, पीलीभीत पूछ रहा है, उन्नाव पूछ रहा है, महाराजगंज पूछ रहा है। उत्तर प्रदेश का पहला अभयारण्य है वन्यजीव अभयारण्य जो पूछ रहा है, तो कौन सा नाम है? चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य, जो कि आपका चंदौली जिले में है, बनारस के बगल में एक जिला है चंदौली। तो इसका उन्नीस सौ सत्तावन में जो है इसे स्थापित किया गया था, 1957, याद रखिएगा। तो ये हो जाएगा ऑप्शन इसका बी ऑप्शन हो जाएगा, इसका बी हो जाएगा चंदौली में, सबसे पहला है, याद रखिएगा। विजय सागर पक्षी विहार कहां पर है, ये पूछ रहा है विजय सागर पक्षी विहार कहां पर है। पहला ऑप्शन है महोबा, मेरठ, मुरादाबाद और महाराजगंज। तो जब भी विजय सागर के बारे में बात आए पक्षी विहार कहां पर है, तो विजय सागर आपका है महोबा में, यानी ऑप्शन हो जाएगा इसका, ऑप्शन इसका हो जाएगा ए हो जाएगा, विजय सागर पक्षी विहार। उत्तर प्रदेश में अमनगढ़ टाइगर रिजर्व निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व का हिस्सा है? अमनगढ़ पूछ रहा है। पहला है दुधवा, दूसरा है पीलीभीत, तीसरा है जिम कार्बेट, चौथा है राजाजी। तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क का नाम सुना होगा, चूंकि जिम कार्बेट नेशनल पार्क भारत का पहला नेशनल पार्क है, ठीक है, चूंकि नैनीताल में, उत्तराखंड में भी है और यूपी में भी कुछ पड़ता है। तो अमनगढ़ टाइगर रिजर्व चूंकि है वो मूल रूप से जिम कार्बेट नेशनल पार्क का ही एक हिस्सा है, इसके बाद याद रखिएगा। चलिए, चूंकि उत्तर उत्तर प्रदेश जो उत्तराखंड यूपी में ही था, लेकिन बाद में वो अलग हुआ, लेकिन इसीलिए मैंने कहा पूछ रहा है कि अमनगढ़ जो टाइगर रिजर्व है वो किसका हिस्सा था, तो वो जिम कार्बेट का ही हिस्सा था, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र कहां पर स्थापित किया जा रहा है? पहला है महोबा, दूसरा है मथुरा, तीसरा मैनपुरी, चौथा महाराजगंज। तो मैंने बताया कि जब भी मयूर के बारे में बात आया है तो मयूर आपका मथुरा में है, जबकि गिद्ध आए तो गिद्ध आपका महाराजगंज में है, और महाराजगंज चूंकि गोरखपुर मंडल के अंतर्गत एक जिला है, और महाराजगंज जो है नेपाल के साथ भी जो है इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मथुरा। जबकि गिद्ध प्रजनन केंद्र कहां है? गिद्ध प्रजनन केंद्र जो है वो आपका कहां पर है? गिद्ध प्रजनन केंद्र महाराजगंज में है प्रजनन केंद्र, याद रखिएगा। गिद्ध प्रजनन केंद्र कहां है? महाराजगंज में। जबकि मथुरा में क्या है? मयूर संरक्षण केंद्र वृंदावन। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कौन सही सुमिलित नहीं है? नहीं जब भी पूछे, यहां पर वन्यजीव अभयारण्य दे रहा है, यहां पर जिला दे रहा है, कौन सा सही सुमिलित नहीं है? पहला पूछ रहा है महावीर स्वामी अभयारण्य जनपद ललितपुर, अच्छा जी। दूसरा लाख बहोसी अभयारण्य जनपद कन्नौज। तीसरा है किशनपुर वन्यजीव अभयारण्य, तो वो पूछ रहा है आपका जनपद बलरामपुर। और चौथा कह रहा है कि कैमूर जो है मिर्जापुर और सोनभद्र जिला।
तो माय डियर देखिए आपका महावीर स्वामी जो है ये सही है, लाख बाउसी सही है, लेकिन किशनपुर जो है ये बलरामपुर में नहीं है माय डियर, और कैमूर ये भी सही है, यानी कि इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा, क्योंकि देखिए किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य है वो लखीमपुर खीरी जिले में है, न कि बलरामपुर में। क्योंकि बलरामपुर हो चाहे बहराइच हो, चाहे श्रावस्ती हो, चाहे पीलीभीत हो, चाहे सिद्धार्थनगर हो, चाहे महाराजगंज हो, इस सभी के सभी जो एरिया है वो आपके बॉर्डर शेयर करते हैं नेपाल के साथ। तो ये कहां पर था किशनपुर वाला, तो किशनपुर आपका है लखीमपुर खीरी, और लखीमपुर खीरी जानते हैं पूरे यूपी में क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला जो है, सबसे बड़ा जो जिला है वो आपका कौन सा है, वो आपका लखीमपुर खीरी है। ये भी आप सभी को याद रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित किस जनपद में स्थित है? दुधवा के बारे में बात करें, पहला है सीतापुर, दूसरा लखीमपुर खीरी, तीसरी कतरनिया घाट, चौथा कालेश्वर। तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो अगर हम बात करें तो वो आपका किस जनपद में अवस्थित है, तो आपका आंसर हो जाएगा, आंसर बी हो जाएगा लखीमपुर खीरी में। यह भी आप सभी याद रख सकते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ सतासी में जो है, जबकि इसके बारे में बात करें दुधवा से लगभग तीस किलोमीटर दूर स्थित है। किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य और कतरनिया घाट को मिलाकर उन्नीस सौ सतासी में दुधवा टाइगर रिजर्व भी जो है बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? नहीं पूछ रहा है आपसे। पहला है किशनपुर, दूसरा सुरहताल, कतरनिया घाट और कालेश्वर। माय डियर कालेश्वर कहां से आ जाएगा? कालेश्वर तो है ही नहीं उत्तर प्रदेश में। आपका किशनपुर है, सुरहताल है, कतरनिया घाट है, लेकिन कालेश्वर नहीं है। क्योंकि कालेश्वर के बारे में अगर बात करेंगे तो कालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के यमुनानगर जिले में स्थित है और इसे आठ दिसंबर दो हज़ार तीन को राष्ट्रीय उद्यान भी घोषित किया गया था, ठीक है। तो यह भी क्वेश्चन आप सभी को याद रखना चाहिए कि इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। चलिए अगले पे बात करते हैं। उत्तर प्रदेश में पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र कहां स्थापित किया गया है? अभी हम लोगों ने बात किया गिद्ध संरक्षण, चूंकि मयूर वाला हमने कहा कि मयूर संरक्षण जो है वो आपका मथुरा में है, तो गिद्ध कहां से हो जाएगा? तो गिद्ध आपका हो जाएगा महाराजगंज, महाराजगंज, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए लगातार ये क्वेश्चन रिपीट है, ठीक है। चलिए अगले पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अभयारण्य में कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? पहला है पटना पक्षी विहार, दूसरा है जयप्रकाश नारायण, तीसरा है चित्रागुंडी, चौथा है उधवा पक्षी विहार। एक बात बताओ, पटना पक्षी विहार नाम है पटना, लेकिन है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। ये तो है, ये भी है, एक और दो तो है, पूछ रहा कौन नहीं है, तो कौन नहीं है भैया? तीन और चार कहां से हो जाएंगे? चित्रागुंडी नामी टेढ़ा है, ये साउथ का है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा, आंसर इसका डी हो जाएगा। ये भी आप सभी को याद रखना चाहिए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you all of you.